धोलपूर में सेपोव कस्बे के सामुदाइक स्वास्ते केंदर पर नवजास शिशु की मौत के बाद परिजनों ने हंगामा खड़ा कर दिया व्रता के परिजनों ने चिकित्सा कर्मियों पर रिश्वत और साथी लापरिवाही बरतने का गंभी रारोप लगाया परिजनों ने कहा कि 23 मई को घुगरे निवासी पुष्पा को प्रसव पीड़ा होने पर सामुदाइक स्वास्ते केंदर में भरती करवाया गया जहां पर प्रसूता ने बच्चे को जन दिया इस एवज में मोजूद चिकित्सा कर्मियों ने प्रसूता के परिजनों से 500 रुपे की मांग की लेकिन प्रसव के बाद ही शिशू की तब्यद बिगड़ने लगी जिस पर डॉक्टरों ने पेरा सिटा मोल की दवा देकर अपनी जिम्मेदारियों से पल्ला जाड़ लिया इसके बाद शिशू को जिलास्पिताल और उसके बाद जैपूर ले जाया गया जहां शिशू की मौत हो गई शिशू की मौत से आक्रोशित परिजनों ने सेपव स्वास्ते केंदर में शिशू के शव को रख कर हंगावा खड़ा किया जहां डॉक्टर नरेंदर अगरवाल और साथी लेबर रूम प्रिभारी सनिश बंसर ने समझाईश के बाद इस मामले को जैसे तैसे शांत करवाया